अधर इस साड़ देखे यह है प्लेट चोटे बड़े अलग अलग साइज के अलग अलग अधिजाइन के देखे नीचे भी है कई सारा यह देख रहे ना और इस साड़ देखे यह खाना बनाने के यूज में यह देखे पल्टा है यह लकड़ी का पल्टा है यह देख रहे ना इसी पर गार देखे यह भी है यह भी पल्टा है यह इसका प्राज देखा है तो साट रुपया यह लिखा हुआ है और यह भी पल्टा है यह 70 रुप्या का जो कि देखने में बहुत ही खुब्सूरत भी लग रहा है और इस साइट रैक में जो रखा हुआ है यह पूरा चाय पीने वाला है देख रहे हूंगे जो कि कि यह देख रहे हैं अकप है पूरा नीचे उपर कि यह भी पोठ है कि सिसे का और यह है बेलन इसका प्राइज है एक सो बीस रुपए एक सो बीस एक सो साथ कर देख रहा है इस साइड भी एक कतार में है कप है चाई पीने वाला जो कि चीनी मिट्टी का है इस साइड जार है यह भी चीनी मिट्टी का है तो आप चलिए अब चलते हैं इस साइड ये देखे ये है तिया यानि कि दिवारों पर आप किली गाड़के या फिर कुछ गाड़की से टांच सकते हैं जैसा कि आप देख रहाँगे जो कि दिवारों पर टांगा गया है और दोस्तों ये देख रहे होंगे जो की एक नेश्ट है घुसला ये देख रहे हैं काफी बड़े में है और टोटल देखाया है तो पुरा इसी का आकार दिया गया है घुसले का और ये उपर भी है देख रहे होंगे उस साइड भी पोर्ट है काफी बड़े बड़े हैं काफी बिग साइज के और इस साइड जो मूर्तियां है वह भी काफी खुपसूरत-खुपसूरत हैं और काफी बड़े-बड़े हैं ये देख रहे हैं न और इस साइड देखिए ये भी है काफी कुसूरत कुसूरत डिजाइन का इस पर देखा है तो यह मॉडल नंबर है यह तरीके से इस पर लिखा हुआ है यह जो मूर्तियां है उसका यह मॉडल नंबर है तो चलिए इस साइड से दिखाते हुए मैं फिर से लेकर चलता हूँ आपका इस साइड यह देखिए यह है आपका मार्बल का बना हुआ है इस साइड भी है, मारबल का बनावा है, और सबसे खुबसूरत यह देखिए, यह देख रहे हैं, कई सारे देवी देवताओं का इसमें प्रतिमा बना हुआ है, गाय के उपर, और उसी पर देखिए, इस साइड भी है, और इसके नीचे भी देखिए, पुरा मिट्टी का यह घर है, घर के सामने, यह पूरा जो है, यह दिया बना हुआ है, जो कि देखने में बहुत ही खुबसूरत लग रहा है, और इस साइड देखिए, शीसे में पैक, भगवान जी और इसके उपर भी देखिए, यह मारबल का पूरा है, यह देख रहे हैं और उसके उपर भी यह देख रहे हैं न, यह पूत जी का है प्रतिमा और यह पूरा मारबल का है, यह हनुमान जी, इस साइड दुर्गा जी, यह है संकर जी, देखे इस साइड भी है दुर्गा जी का प्रतिमा, यह पूरा जो है, यह पूरा मारबल का है, और इस साइड पूजा होता है, इस स रंकर जी का और पार्वती जी का प्रतिमा इस साड़ भी दुर्गा जी का है यह देख रहे हैं यह जितना वे चीज है यह पुरा मार्बल का बना हुआ है और दोस्तों इस साट भी देख रहा हूंगे जो कि कई सारे आपके प्रतिमा हैं दुर्गा जी का है कई सारे चीजों का है यहां पर और सबसे खुब्चुरा देखे है इस साट का यह देख रहे हैं ना लचमी गड़े जी का प्रतिमा यह देखे इसमें है और इस से रियाम देखा है तो यह जितने भी मूर्तियां है देवी देवताव का प्रतिमा यह पूरा मार्बल का बना हुआ है यह देखे बहुत ही उसूरतिया ना जा रहा है तो चलिए दूसको इस साट से घुमाते हुए मैं आपको लेखर चलता हूँ आगे यह देख रहे हैं इस साट भी देखे लचमी गड़े जी का प्रतिमा लगा हुआ है और कई सारे अन देवी देवताव का भी मूर्ति लगा हुआ है यह देख रहे हैं इस साट फिलाल देखाया तो लचमी गड़े जी का ही मूर्ति है और उस साट दिखे वो है और आधा कृष्णा जी का चलिए अब चलते हैं इस साट यह देख रहे हैं इस साट भी कई सारे आपके तेवी देवताव का प्रतिमा है तो दोस्तों यह देख रहे हैं कि यह आपका फॉंटें यह देख रहे हैं क्योंकि देखने में बहुत ही खुबशूरत यह लग रहा है और यह देख रहे हैं यह प्रतिमा है बुद्ध जी का इसपेकार है आगा है आजाल सबस्तरी पीलाइस साथ यह मुझा सलना जाहरा है नमें नर्ड पॉरए रैसमी पिल्ट होगि ओडिया है । यह देख रहे हैं तुर्गा जी का अनुमान जी का राधे कृष्ण का इस एड़ भी बुद्ध जी का है लौफिंग गुद्धा यानि देखा है तो इस दुकान में काफी भरमार है एक सेख दियायन की मूर्तियां जैसे की देखी पा रहूंगे और यह देखिए दूद का बल्टा तकी देखने में बहुत ही कुपसूरत है घर में डेक्रोरेट करने के लिए भी इस साइड़ भी कई सारे आपके काले जी का देखिए प्रतिमा है यह इस साइड देखिए कृष्ण जी का दूरगा जी का यह देख रहे हैं पूरा आइटम है यह देखिए तो जितने भी रेक में लगे हुए है पूरे चीनी मिट्टी का यह जो है पत्थर का कचवा यह देखिए मेढ़क है और यह देखिए यह है मंदिर यह पूरा बना हुआ है आपका मार्बल का इसमें देखिए प्राज भी लिखा हुआ है कि यह देखिए गड़ेजी का प्रतिमा है जो कि यह भी मार्बल का है इस साइड राधा कृष्णेजी का इस साइड गड़ेजजी का यह देख रहे हैं दोस्तों कि यह देखिए तो चलिए इस साइड से भी में लेगा आपको चलता हूं तो अने रीज़े का वीडियो में यह देखिए बूद्र जी का प्रतिमा हाथी कच्छुगा यह भी हाथी है इस साइड लगातार हाथी काफी खुशूरत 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 लम्प छोटे बड़े डिजाइन के जैसे कि आप देख पा रहा हूंगे और यह जो है मुझे लगता है यह राप में जनने वाला यह एक लैंप है कि सब्सक्राइब कर देखे कब है चाइब पीने वाला यह भी लैंप है कि यह जो है पुरा चीनी मिट्टी का है यह देख रहे हैं यह भी पोट है चोटा चोटा पॉट है यह भी पोट है और यह भी बड़े-बड़े पॉट है जैसा कि देख रहा होंगे और ये है जार चीनी मिट्टी का ये देखे ये भी जार है योगी चीनी मिट्टी का है ये भी और इस सेट भी है छोटे बड़े जार इस सेट सीसे के जार है और इस सेट भी जार है ये देखे घोसला है और ये भी देख रहे हैं ये पोट है पुरा चारो तरफ देखेंगा तो यी पुरा पोटी ने ज़रा रही आपको इस साड ये जो है ये देखे है ये है आपका हांडी ये जो है ये भी चीनी मिट्टी का है और ये जो है ये है आपका जाद और ये है फ्लेट छोटे छोटे बहुत पुत्फुरा डिजाइन के देख रहे हैं न दोस्तों ये भी देखिए एक पोट है बेड़क डिजाइन में उपर है आपका जार इस सेड भी है जार सिसे का ये है मंदिर ये है पोट और यहाँ पर देखिए कई सारे छोटे बड़े एक से एक डिजाइन के यहाँ पर है प्लेट अगर प्लेट लेना होगा तो जरूर एक बार पदारिएगा और उसके अलामे बहुत से चीज़ हैं ये देखिए प्लेट जो कि देखने में बहुत ही खुबसूरत पत्ती वाला डिजाइन ये देख रहें दोस्तों ये देखिए ये हैं पॉट काफी बढ़ा में और इस साइड देखिए बुद्ध जी का प्रतिमा उसी प्पकार देखिए इस साइड ये देखिए डौ का योकी बहुत ही अलग रिजाइन का है जो कि देखने में बहुत ये खुब्सूरत लग रहा है जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इस साइड भी देखिए पॉट है और इस साइड है जार जो कि ये चीनी मिट्टी का बना हुआ है इस साइड भी देखिए मंदिर है ये पूरा मार्बल का बना हुआ है यह देखिए यह जो है काफ़ी बड़े में है मंदिर तो इसलिए इसका जो प्राइज है वो है 11,000 रुपए तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि यहां मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजेगा और कमेंट करके भी जरूर बताएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और जो दोस्त मेरे चैनल बनार्सी यूटूबर पर नए है उन्होंने मेरा चैनल बनार्सी यूटूबर अभी तक सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब कर लिजेगा और साथ ही बैल आइकान आल पर पेस कर दीजेगा जिससे कि मेरे आने वाले हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पौशता रहा है और ऐसे ही में वीडियो बनाता रहता हूँ और दोस्तों कोशिज किजिए कि इस वीडियो को जादा जादा अपने दोस्तों और सेदारों में सेहर करने के लिए तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार और हर हर महादेव